हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है LAW GYAN channel पर। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सीआरपीसी में आगे के सेक्शन की। कुछ कमेंट इस बारे में आ रहे हैं, कुछ मैसेजेस मेरे पास आए हैं कि थोड़ा सा सर स्पीड से पढ़ाइए ताकि जल्दी कंप्लीट हो जाए। बिल्कुल मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि थोड़ा सा स्पीड से पढ़ाना चाहिए, लेकिन आप एक बात जानिए कि अभी ये शुरू का जो पार्ट है सेक्शन 125 तक, इसको आप थोड़ा धीमे पढ़ लीजिएगा क्योंकि यहाँ से बहुत क्वेश्चन बनते हैं। उसके बाद के पार्ट को हम स्पीडली कवर करेंगे। तो जहाँ पर ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, जहाँ पर अंदर से क्वेश्चन बनते हैं, वहाँ पर हम थोड़ा स्लो चलेंगे, और जहाँ पर क्वेश्चन केवल सेक्शन या ऊपरी सतह से बनेंगे वहाँ पर हम लोग तेज चलेंगे। तो आप उसकी चिंता मत कीजिएगा, मैं आपका पूरा syllabus कवर करा दूंगा। बस आप साथ चलते रहिए। बस ये बताइए कि आपको जो भी पढ़ाया जा रहा है वो समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। और मैं तो ये मानता हूँ, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि सेक्शन आपको इस तरीके से समझ में आ जाए कि जब आप मेंस के लिए भी पढ़ाएँ तो उसमें कोई भी दिक्कत ना हो। ठीक है, तो जो भी विचार हो इस मुद्दे पे आपका, वो आप कमेंट बॉक्स में हमको बताइए, फिर वैसे ही हम आगे चलेंगे, क्योंकि हमारा आगे का चलना इसी बात पर डिपेंड करता है कि आप लोगों को कैसा लग रहा है। ठीक है, आज हम लोग पढ़ेंगे सेक्शन 42 टू सेक्शन 46। ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है आपके लिए। और इसमें क्या क्या प्रोविजन, सॉरी 45 तक पढ़ेंगे, 46 अगले लेक्चर में कवर करेंगे। सेक्शन 42 क्या कहता है, धारा 42 किस बारे में बात करती है? तो धारा 42 बात करती है कि असंज्ञेय अपराध में गिरफ्तारी बिना वारंट के, सॉरी असंज्ञेय अपराध में गिरफ्तारी कब की जाएगी। अगर कोई व्यक्ति असंज्ञेय अपराध का दोषी है, सॉरी उस पर आरोप है, अभियोग लगा हुआ है, असंज्ञेय अपराध का अभियोजन चल रहा है उस पर, तो फिर वो कब गिरफ्तार किया जाएगा। ठीक है, सेक्शन 42 इस बारे में बात करती है। आपने सेक्शन 41 में पढ़ा कि बिना वारंट के संज्ञेय अपराध में पुलिस अधिकारी को कब गिरफ्तार किया जाएगा, और सेक्शन 42 कहता है कि असंज्ञेय अपराध में कब गिरफ्तार किया जाएगा। सेक्शन 43 इंपॉर्टेंट है। सेक्शन 43 बात करता है प्राइवेट व्यक्ति द्वारा गिरफ्तारी। ठीक है, ठीक है, प्राइवेट व्यक्ति द्वारा गिरफ्तारी। यहाँ सीधे सीधे सेक्शन भी पूछे जाते हैं, इसलिए सेक्शन भी याद कर लीजिएगा। फिर धारा 44 किस बारे में बात करती है, सेक्शन 44 मजिस्ट्रेट के द्वारा गिरफ्तारी। ठीक है, और सेक्शन फाइव फोर्टी फाइव क्या बात करता है, सेक्शन 45 गिरफ्तारी की बात नहीं करता है, बल्कि गिरफ्तारी से संरक्षण की बात करता है। गिरफ्तारी से संरक्षण, किसका संरक्षण? सशस्त्र बल के सदस्यों का।
ठीक है, इतने सेक्शन हम लोग कवर करेंगे। तो सेक्शन 42 से शुरू करेंगे। सेक्शन 42 में क्या कहा गया है कि जब कोई व्यक्ति किसी पुलिस अधिकारी की उपस्थिति में क्या करता है, कोई असंज्ञेय अपराध करता है। अगर संज्ञेय अपराध करेगा तो मामला कहाँ चला जाएगा, सेक्शन 41 में। लेकिन अगर कोई व्यक्ति असंज्ञेय अपराध करता है तो धारा 42 के प्रावधान प्रभावी होंगे। ठीक है, अगर असंज्ञेय अपराध किया है और पुलिस अधिकारी के समक्ष किया है तो पुलिस अधिकारी उससे क्या करेगा, उससे नाम पूछेगा और उसका निवास स्थान पूछेगा। नाम और निवास स्थान, तो दो कंडीशन है, या तो वो सही सही बता देगा, अगर सही सही बता देगा तो पुलिस अधिकारी उसको छोड़ देगा, लेकिन अगर नाम और पता वो अपना सही नहीं बता रहा है, है ना, मतलब पुलिस अधिकारी को शक हो रहा है कि इसने अपना नाम पता सही नहीं बताया है, या बताने में क्या कर रहा है, आनाकानी कर रहा है या मना कर रहा है, ऐसी कोई भी काम कर रहा है, या तो आनाकानी कर रहा है या नाम और निवास स्थान सही रूप से नहीं बता रहा है, तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाएगा, तो उस व्यक्ति को बिना वारंट के तत्काल गिरफ्तार किया जा सकेगा। आपसे अगर इंटरव्यू में कोई क्वेश्चन पूछे या नॉर्मल तरीके से कोई क्वेश्चन पूछे कि असंज्ञेय अपराध के मामले में किसी व्यक्ति के गिरफ्तार कब किया जाएगा, तो दो कंडीशन है। पहली कंडीशन, या तो वो नाम बता रहा है और पता जो बता रहा है पुलिस अधिकारी के पूछने पर वो क्या है, वो गलत बता रहा है, या पुलिस अधिकारी को लगता है कि वो गलत होगा, पुलिस अधिकारी का ऐसा मानना है, तो वे व्यक्ति उसको गिरफ्तार कर लेगा, संदेह होता है कि ये नाम पता गलत बता रहा है। और दूसरा क्या, दूसरा ये कि वो व्यक्ति क्या कर रहा है, नाम बताने में आनाकानी कर रहा है या मना कर रहा है, तो ऐसे में उस व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा सकेगा। ये सेक्शन 42 का सब क्लॉज 1 कहता है। ठीक है, अब दूसरी कंडीशन क्या है, पहले तो गिरफ्तार कर लिया, ठीक है, अब गिरफ्तारी के बाद अब पहली कंडीशन तो ये है कि उसका नाम पता सही से पता चल गया। ठीक है, पुलिस अधिकारी ने क्या किया, उसको अरेस्ट कर लिया और उसका नाम पता सही से पता चल गया कि उसका नाम उसने कंफर्म करवा लिया, पता कंफर्म करा लिया। अब उसको क्या करेगा, उसको बॉन्ड भर के छोड़ सकेगा, उससे सिक्योरिटी बॉन्ड भरवाएगा और उसको जाने देगा, है ना, सिक्योरिटी बॉन्ड भरवाया जाएगा और उसको जाने देगा। इसमें एक प्रोविजो और है, सेक्शन 42 के सब क्लॉज 2 में प्रोविजो दिया गया है कि अगर जो व्यक्ति गिरफ्तार किया गया वो इंडिया का निवासी नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में भी उसे जो बॉन्ड भरवाना है वो इंडियन से ही भरवाना है, मतलब भारत का निवासी नहीं है लेकिन जो बॉन्ड एक्सेप्ट किए जाएंगे वो केवल इंडिया में जो रहने वाले व्यक्ति हैं उनके एक्सेप्ट किए जाएंगे। ठीक है, ये प्रोविजो कहता है। दूसरी कंडीशन क्या है कि अगर मान लीजिए उसका नाम पता सही पता नहीं चल रहा है, तो दूसरी कंडीशन ये है कि 24 घंटे के भीतर उसे फिर मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया जाएगा।
यहाँ पे पहली कंडीशन में एक पॉइंट छूट गया, वो ये था कि मान लीजिए पुलिस अधिकारी को नाम पता भी सही पता चल गया है, लेकिन उसको लगता है कि इसको मजिस्ट्रेट के समक्ष हाजिर किया जाना है चाहिए, तो ऐसे में वो मजिस्ट्रेट के समक्ष उसको हाजिर करेगा। तो ये हो गया आपका सेक्शन 41, सॉरी सेक्शन 42। स्पष्ट रूप से मुझे लगता है कि समझ में आ गए होंगे सभी पॉइंट आपको कि किसी व्यक्ति को कब अरेस्ट किया जाएगा संज्ञेय अपराध के मामले में, और फिर दूसरा पॉइंट कहता है कि उसको बॉन्ड भरवा के कब छोड़ा जाएगा, और तीसरा पॉइंट कहता है कि अगर नाम पता नहीं पता चला है तो 24 घंटे के अंदर उसको निकटतम मजिस्ट्रेट के समक्ष भेज दिया जाएगा। अब सेक्शन 43 किस बारे में बात करता है? प्राइवेट व्यक्ति द्वारा गिरफ्तारी के बारे में करता है कि प्राइवेट पर्सन मतलब कोई पर्सन जो ना तो पुलिस अधिकारी है ना किसी प्रकार का अधिकारी है, वो किसी व्यक्ति को कब गिरफ्तार कर सकता है। तो कोई प्राइवेट पर्सन जिसकी उपस्थिति में किसी व्यक्ति ने कोई अजमानतीय और संज्ञेय अपराध किया हो, कौन सा अजमानतीय और संज्ञेय अपराध किया हो, पहली कंडीशन तो ये कहती है कि कोई पर्सन या तो अजमानती अपराध किया हो या संज्ञेय अपराध किया हो, या फिर कौन हो, या फिर प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर हो, उद्घोषित अधिकार, उद्घोषित अपराधी हो। दो कंडीशन है, या तो अजमानती है या संज्ञेय अपराध किया है या उद्घोषित अपराधी है। तो क्या करेगा, दो चीजें करेगा, उसको तुरंत अरेस्ट कर लेगा। क्या करेगा, अरेस्ट कर लेगा। पहली कंडीशन, अरेस्ट कर लेगा। अरेस्ट मतलब उसको अपनी कस्टडी, एक तरीके से कहिए कस्टडी, उसको रोक लेगा, उसको पकड़ लेगा, उसकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित कर देगा। ये चीज आप याद रखिए। क्या करेगा, उसको व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित कर देगा, उसको गिरफ्तार कर लेगा। ठीक है, गिरफ्तार शब्द ही बेयर एक्ट में भी प्रयोग किया गया है। और फिर तुरंत जो निकटतम पुलिस अधिकारी होगा उसके हवाले कर देगा उसको। और अगर कोई पुलिस अधिकारी उपस्थित नहीं है तो जो निकटतम थाना होगा वहां पर उसको तुरंत ले जाएगा। ऐसा नहीं अरेस्ट करके तुम दो दिन तक रखे रहे, नहीं, तुरंत अविलंब। अविलंब मतलब जितनी जल्दी हो सके, कोई भी विलंब नहीं करना है। मान लीजिए थाना दूर है, पुलिस अधिकारी कोई आसपास नहीं है, तो फोन पे सूचना दे दो। फोन भी उपलब्ध नहीं है तो गाड़ी की जितनी जल्दी व्यवस्था उसके करके और उसको वहां पर ले जाएगा, जो पुलिस थाना होगा या जो पुलिस अधिकारी निकटतम होगा वहां तक ले जाएगा। अब वहां ले गया। अब इसके बाद दो कंडीशन बनती हैं। पहली कंडीशन क्या बनती है? पहली कंडीशन ये बनती है कि अगर व्यक्ति जो है वो पुलिस अधिकारी को लगता है कि इस व्यक्ति को अरेस्ट किया जाना चाहिए तो सेक्शन 41 की कंडीशन कंप्लीट होती है, तो पुलिस अधिकारी उसे बाई प्रोसीजर, जो प्रोसीजर दिया गया है उसके अकॉर्डिंग सेक्शन 41 की कंडीशन कंप्लीट करके उसे पुनः गिरफ्तार करेगा।
क्या करेगा? उसे पुनः गिरफ्तार कर लेगा। ठीक है, पहली कंडीशन। और अगर पुलिस अधिकारी को ऐसा लगता है कि नहीं, इसने संज्ञेय अपराध नहीं किया, कोई असंज्ञेय अपराध किया है, तो पुलिस अधिकारी उससे नाम पता पूछेगा, जो सेक्शन 42 में अभी हमने आपको पढ़ाया था, और नाम पता लिखकर और या फिर जरूरी हो तो बॉन्ड भरवा के उसे छोड़ देगा। ठीक है, और अगर पुलिस अधिकारी को लगता है कि ना तो इसने कोई संज्ञेय अपराध किया है, ना ही असंज्ञेय अपराध किया है, गलत फहमी हो गई या गलत उद्देश्य से इसको अरेस्ट किया गया, मान लीजिए कोई उद्घोषित अपराधी है और उसका नाम है राम, ठीक है, और जो पकड़ा गया वो दूसरा राम है, उसका नाम भी राम है, तो ऐसे में अगर पुलिस अधिकारी को लगता है ना तो इसने कोई संज्ञेय अपराध किया है ना ही इसने असंज्ञेय अपराध किया, तो तीसरी कंडीशन होगी। तीसरी कंडीशन क्या होगी? उसको छोड़ दिया जाएगा। भाई जब कोई संज्ञेय अपराध नहीं किया, कोई असंज्ञेय अपराध नहीं किया, तो क्या करेंगे? तो उसको छोड़ देंगे। ये सेक्शन कौन सा था? सेक्शन 43। पूरा एक एक पॉइंट मैं आपको समझाते चल रहा हूं, कहीं से भी क्वेश्चन बनेगा आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। ठीक है, सेक्शन 44 क्या कहता है कि मजिस्ट्रेट द्वारा गिरफ्तारी। मजिस्ट्रेट कब गिरफ्तार करेगा? तो दो कंडीशंस। पहला, सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बनता है कि मजिस्ट्रेट द्वारा गिरफ्तारी किस सेक्शन में होती है? तो सेक्शन 44। बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं सेक्शन 43 और 44 में, तो इसको इस तरीके से आप याद कर लीजिएगा कि देखिए पहले आता है सामान्य व्यक्ति और उसके बाद होता है अधिकारी, है ना। अधिकारी कौन है? सामान्य व्यक्ति के सेवक ही तो है, सामान्य व्यक्ति आएगा पहले, ठीक है। तो सामान्य व्यक्ति आएगा पहले, तो सेक्शन 43 सामान्य व्यक्ति या प्राइवेट पर्सन द्वारा जो गिरफ्तारी है वो सेक्शन 43 में दी गई है, और मजिस्ट्रेट द्वारा जो गिरफ्तारी है वो सेक्शन 44 में दी गई है। अब मजिस्ट्रेट दो तरीके के मजिस्ट्रेट होते हैं, आप जानते हैं, एक होते हैं कार्यपालक मजिस्ट्रेट और एक होते हैं न्यायिक मजिस्ट्रेट। तो सेक्शन 44 में किसकी बात की गई है? सेक्शन 44 दोनों प्रकार के मजिस्ट्रेट की बात करता है, कार्यपालक मजिस्ट्रेट मजिस्ट्रेट की भी और न्यायिक मजिस्ट्रेट की भी। क्वेश्चन कैसे बन सकता है कि धारा 44 में मजिस्ट्रेट द्वारा गिरफ्तारी का अधिकार निम्न में से किस मजिस्ट्रेट को दिया गया है? ऑप्शन ए कार्यपालक मजिस्ट्रेट, ऑप्शन बी न्यायिक मजिस्ट्रेट, ऑप्शन सी कार्यपालक और न्यायिक मजिस्ट्रेट दोनों, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर क्या होगा? कार्यपालक व न्यायिक मजिस्ट्रेट दोनों। क्या कंडीशन होगी, कब गिरफ्तार करेंगे? कि अगर उनकी उपस्थिति में, उनकी स्थानीय अधिकारिता में कोई व्यक्ति अपराध किया है जो गिरफ्तार किया जा सकता है, जिसको वह गिरफ्तार करने का आदेश दे सकते हैं, तो वो स्वयं या फिर किसी अन्य पर्सन को गिरफ्तारी करने का आदेश देगा। मतलब कोई न्यायिक मजिस्ट्रेट या कार्यपालक मजिस्ट्रेट उसकी उपस्थिति में, उसकी स्थानीय अधिकारिता के अंतर्गत, दो कंडीशन है, एक तो प्रेजेंस में, ठीक है, और दूसरा स्थानीय अधिकारिता भी होनी ही चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता है कि आप पोस्टेड हैं गाजियाबाद में और आप लखनऊ में अरेस्टिंग करा सकते हैं, नहीं, आपकी स्थानीय अधिकारिता के अंतर्गत चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। तो स्थानीय अधिकारिता के अंतर्गत कोई व्यक्ति अपराध करता है क्या करता है? अपराध करता है, तो उस व्यक्ति को या तो वो स्वयं गिरफ्तार कर सकते हैं या किसी को गिरफ्तारी करने का आदेश दे सकते हैं। ये किसमें पावर दी गई है? ये सेक्शन 44 में पावर दी गई है। आपसे क्वेश्चन घुमा के पूछना हो तो मैं ये क्वेश्चन आपसे पूछांगा, पूछूँगा कि मजिस्ट्रेट किसी व्यक्ति को किस सेक्शन में गिरफ्तार करवा सकता है या मजिस्ट्रेट किसी व्यक्ति को किस सेक्शन में गिरफ्तार कर सकता है, तो आपको आंसर होगा सेक्शन 44 में गिरफ्तार कर सकता है। और मजिस्ट्रेट केवल उस व्यक्ति की गिरफ्तारी का आदेश दे सकता है जिसकी गिरफ्तारी के लिए वो वारंट जारी करने में सक्षम है। मान लीजिए कल को कंडीशन ये आती कि मजिस्ट्रेट ने किसी पर्सन को गिरफ्तार करवा दिया या खुद गिरफ्तार करके पुलिस अधिकारी को सौंप दिया, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में क्वेश्चन ये उठता है क्या इस मजिस्ट्रेट को पावर थी, तो मजिस्ट्रेट की पावर सेक्शन 44 के आधार पर देखी जाएगी। लेकिन सेक्शन 44 का सब क्लॉज 2 उसी को मोर क्लैरिफाई करता है, मोर क्लियर कर देता है कि सेक्शन 44 में उसी व्यक्ति को मजिस्ट्रेट गिरफ्तार कर सकता है जिस व्यक्ति के विरुद्ध वो वारंट जारी कर सकता है। वारंट जारी करने के लिए सक्षम है तो उस व्यक्ति को गिरफ्तार करा सकता है। तो सेक्शन 41 बिना वारंट के गिरफ्तारी, सेक्शन 42 असंज्ञेय मामले में बिना वारंट के गिरफ्तारी, सेक्शन 43 प्राइवेट व्यक्ति द्वारा गिरफ्तारी और सेक्शन 44 मजिस्ट्रेट द्वारा गिरफ्तारी। इनसे आपका एक क्वेश्चन प्री में जरूर बनेगा 101%। तो इनको बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अब सेक्शन 46, 45 देख लेते हैं, सशस्त्र बल के सदस्यों की गिरफ्तारी से संरक्षण, है ना। धारा 41 से 44 तक कोई भी बात, कोई भी कंडीशन जो दी गई है वो कंप्लीट हो रही है। मतलब 41, 42, 43, 44 जिसमें अरेस्ट के प्रोविजन दिए गए हैं, अरेस्ट के लिए बताया गया है कि ये कंडीशन कंप्लीट होती है तो अरेस्ट किया जाएगा। वो कोई भी कंडीशन कंप्लीट होने के बाद भी किसी सशस्त्र बल के सदस्य को अगर वो अपने पदीय कर्तव्यों के निर्वहन में कोई कार्य कर रहा है तो गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। कब तक? जब तक केंद्रीय सरकार की सहमति ना ले ली हो। किसकी सहमति जरूरी होगी? सेंट्रल गवर्नमेंट की, क्योंकि जो सशस्त्र बल होते हैं वो किसके अंडर होते हैं? सशस्त्र बल होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर, संघ के सशस्त्र बल होते हैं। किसके? यूनियन के होते हैं, संघ के सशस्त्र बल कहे जाते हैं, है ना। अगर कोई अपने पदीय कर्तव्यों का निर्वहन कर रहा है तो उसके द्वारा गिरफ्तारी, उसकी गिरफ्तारी नहीं होगी। अपने पदीय कर्तव्य के निर्वहन में कोई कार्य कर रहा है तो उसकी गिरफ्तारी नहीं होगी। कब तक? जब तक कि सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन ना ले ली जाए। अब उसमें जो सेक्शन 45 में सेक्शन सब क्लॉज 2 दिया गया है उसमें यह बताया गया है कि राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा ऐसी कंडीशन में जहां पर लोक व्यवस्था बनाए रखने का कार्यभार उन्हीं सशस्त्र बलों को सौंपा गया है, वहां केंद्र सरकार की जगह राज्य सरकार अनुमति दे सकती है। हालांकि उस पॉइंट को प्री पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, केवल आप इतना जानिए कि सेक्शन 46 में कौन परमिशन दे सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन लेगी लेनी होगी, और किसको गिरफ्तारी से छूट दी गई है, सशस्त्र बलों को। क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाएगा, संघ के सशस्त्र बलों को गिरफ्तारी से छूट का प्रावधान या गिरफ्तारी में कंडीशंस किस सेक्शन में लगाई गई हैं, तो सेक्शन 46 में ये कंडीशंस लगाई गई हैं। इसमें एक चीज याद रखिएगा, मान लीजिए कोई संघ का सशस्त्र बल का सदस्य है, वो अपने गांव आता है और गांव में झगड़ा हो जाता है, वो गोली चला देता है, सामने वाला पर्सन मर जाता है, तो क्या पुलिस अधिकारी को उसको अरेस्ट करने से पहले सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन लेनी होगी? नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन नहीं लेनी होगी। तो फिर 46 सेक्शन क्या कहता है, सॉरी 45 सेक्शन क्या कहता है? 45 सेक्शन ये कहता है कि अगर वो पदीय कर्तव्यों के निर्वहन में कोई कार्य कर रहा है तब उसको अरेस्ट नहीं किया जाएगा, लेकिन अगर पदीय कर्तव्य का निर्वहन नहीं कर रहा ना, छुट्टी पे आया हुआ है और आके गोली चला दे रहा है गांव में, कोई रीजन नहीं है, तो क्या उसको अरेस्ट नहीं करेंगे? उसको अरेस्ट करेंगे और तुरंत सशस्त्र बल को सूचित किया जाएगा, वो अलग प्रोसीजर होता है। ठीक है, समझ गए? तो उम्मीद है कि सेक्शन 41 टू 45 आपका पूरा क्लियर हो गया होगा। अब आगे के लेक्चर में हम लोग 47 पढ़ेंगे, सेक्शन 47 और उसके आगे के प्रोविजन 46, 47 आगे के प्रोसीजर, है ना। गिरफ्तारी कैसे होगी, गिरफ्तारी के बाद तलाशी कैसे होगी और गिरफ्तार व्यक्ति के क्या अधिकार होते हैं, ये सब हम लोग अगले सेक्स अगले लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। इस लेक्चर में इतना ही। अगर आपने कमेंट बॉक्स में मिशन APO नहीं लिखा है तो वो जरूर लिख दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। बताइएगा आपको कैसा लग रहा है वीडियो, इसी स्पीड से चलना है या तेज़ स्पीड से, आप बताइए, मैं तेज़ भी पढ़ा दूंगा, बताइएगा तो हफ्ते भर में सीआरपीसी कंप्लीट करा दूंगा, लेकिन फिर उसमें यह गारंटी नहीं है कि आपके सभी क्वेश्चन फंसेंगे। यहाँ से ये है कि अभी तक जितना मैंने पढ़ाया है स्टार्टिंग से, वहाँ से आपका एक भी क्वेश्चन मिस नहीं हुआ। तो अगर बताइए तो इस स्पीड से चलना है तो इससे चलेंगे, और बताइए तेज़ पढ़ाना है तो एकदम आपको तेज़ पढ़ा के पूरा मैं कंप्लीट कर दूंगा। मैं कमेंट में देखूंगा, आप लोग जो भी इच्छा जाहिर करेंगे वैसे ही आगे आपको पढ़ाया जाएगा। ठीक है, कल के वीडियो लेक्चर में मिलेंगे। धन्यवाद।